सपनों के शहर मुंबई में मन्राज ग्रूप पेश करता है मन्राज वियू जो शहर के बीच ओ बीच एक घर खरीपने का मौका दे रहा है आपके बजट के अनुकुल शांदार 1BHK और 10 मंजिला टौवर और कीमत सिर्फ 75 लाग रुप है और यह सब उपलप है कुर्ला अनलेडी रोड, साकीना का मेट्रो सेशन और अंतराश्व एरपोर्ट के नज़दी मन्राज वियू में घर होना यानि आराम और सुविदा का पूरा आनंद चल्ली करें अनुकुल बजट में आफर केवल सिमित अवदी के लिए पी-म आवाज योजन और लोन सुविदा भी उपलप, शर्तेला वो स्वागत है आप सभी का डियारवी निउस पर मैरा पूर पांदे सुख्रवार को कॉंग्रेस पार्टी की अध्यक्षा सोन्या गांधी ने समान विचार धारा वाले दल और गयर भाज़पा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की बैठक बुलाई इस बैठक में तमाम पार्टी के बड़े नेता जो है वो शामिल हुए और अपनी अपनी बाते जो है रखी है बैठक की खास बात ये रही कि इसमें महाराष्ट के मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे भी शामिल हुए आपको बता दें कि महाराष्ट में फिलहाल शुषेना कॉंग्रेस और राष्टवादी कॉंग्रेस पाटी की सरकार है जब ख़बर आई कि उद्धो ठाकरे इस बैठक में शामिल होने जा रहे हैं इसको लेकर विपक्ष यानि की भारती जन्ता पाटी के बड़े नेताओं ने उद्धो ठाकरे को निशाने पल लिया हालनकि इस बैठक में उद्धो ठाकरे ने विपक्षी दलो से जन्ता का भरोसा जीतने और एक्जूट रहने की अपील की है कॉंग्रेस अध्यक्ष शोनिया गांधी की ओर से शुक्रवार को बुलाई गई विपक्षी दलों के नेताओं की ऑनलाइन बैठक के दोरान उन्होंने यह अपील की शुषेना नेता संजे राउट ने शनिवार को बताया ठाकरे ने बैठक के दोरान इस बात पर जोड़ दिया कि दलों को जन्ताता विश्वास जीतना होगा उनके मुताबिक बैठक में ठाकरे ने कहा कि अभी तो विपक्षी दलों में सत्ता को लेकर कोई लाल सा नहीं है लेकिन जब सत्ता सामने होगी तब भी विपक्षी दलों पर लोगों का यह भरोसा होना चाहिए कि वे मजबूत और एक जुट रहेंगे उधर पिपुल्स कॉंफरेंस के अध्यक सज्जाद लोन ने कहा कि विपक्षी दलों की बैठक में आर्टिकल 370 का कोई जिक्र नहीं हुआ अश्चरी की बात है कि जम्मु कश्मीर के नेता बैठक में अपनी उपस्तिती को कैसे सही ठहरा सकते हैं यदि वे नेताओं को इस बारे में बात करने के लिए नहीं मना सके बीजेपी का आर्टिकल 370 के खिलाफ रुख साफ है राश्टी स्तर पर विपक्ष का रुख क्या है फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही इससे जुड़ी हर जानकरी हम आप तक पहुचाते रहेंगे बने रहें ये DRV News के साथ नमस्कार